पहले दोस्तों चैनल को Subscribe कीजिए, वीडियो अच्छा लगे हो वीडियो को Like कीजिए और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें ताकि आपके सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएं दोस्तों। ओके, चलो इसी के साथ ही वीडियो स्टार्ट करते हैं। Again most welcome on Physics by cptagaya। देखिए प्यारे बच्चों, लास्ट क्लास के अंदर हमने क्लास ट्वेल्थ के फर्स्ट चैप्टर Electrostatics के अंदर हमने इलेक्ट्रिक फील्ड टॉपिक के अंदर से हमने Electric charge की डिफाइन पढ़ी थी, Electric charge होता क्या है, और साथ के साथ ही हमने सेकंड वीडियो लॉन्च किया था जिसके अंदर हमने ये बताया था कि कौन-कौन से मेथड से हम किसी ऑब्जेक्ट को चार्ज कर सकते हैं, जिसके तीन मेथड थे आपके, charging by conduction, charging by induction and charging by friction. Okay, तो अब इसके बाद हम आज बात करने वाले हैं चार्ज की प्रॉपर्टीज की। अब चार्ज की प्रॉपर्टीज कौन-कौन सी होती है, ठीक है, उनको थोड़ा ब्रीफली डिस्क्राइब करेंगे अपन, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे चार्ज की प्रॉपर्टी कौन सी है। First of all chapter 1 Electrostatics, ठीक है, हम बात कर रहे हैं Properties of Charge. और जो भी स्टूडेंट नए हैं दोस्तों चैनल Subscribe कर लें और वीडियो को कंप्लीट देखें आप, ताकि इसके कंसेप्ट को आप समझ सकें, ठीक है। अब अगर मैं प्रॉपर्टीज़ की बात करूं तो इसकी पहली प्रॉपर्टी होती है additive in nature. Additive in nature, इसका मतलब क्या है दोस्तों, इसका मैं एग्जांपल समझाता हूं आपको। जैसे यहाँ पर कोई आपको एक ऑब्जेक्ट दे रखा है, ठीक है, इस ऑब्जेक्ट पर अलग-अलग चार्ज डिस्ट्रीब्यूट हो रखा है। जैसे यहाँ पर हमने कह दिया माइनस टेन कुलाम है, यहाँ पर हमने कह दिया इस पोर्शन पर, अ, प्लस फाइव कुलाम है, ठीक है। एक पोर्शन लिया जहाँ पर माइनस फोर कुलाम है, एक पार्ट और है जहाँ पर चार्ज कितना है, प्लस सिक्स कुलाम है। ओके, अब क्या करना है यहाँ पर आपको क्वेश्चन में ये पूछ लेगा कि what is the net charge of that object, वहां पर उसका जो टोटल नेट चार्ज पूछ लेगा आपसे। अब देखिए नेट चार्ज के लिए एडिटिव नेचर में क्या होता है, जो चार्ज होता है चार्ज ऑन ऑब्जेक्ट, किसी भी ऑब्जेक्ट पे, मैं कंप्लीट डिफाइन नहीं, मैं सारी चीज़ें बोल रहा हूँ आपको, आप अगर, अगर आपको कंसेप्ट समझ में आ गया तो आप आराम से लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। Charge on object is equal to scalar sum of, इसको हम एल्जेब्रिक सम भी बोल सकते हैं। स्केलर की जगह और कौन सा वर्ड यूज कर सकते हैं, हम बोल सकते हैं एल्जेब्रा या एल्जेब्रिक या scalar sum of all charges. तो नेट चार्ज बात कर लेते हैं जिसको हमने क्यू कह दिया, तो Q is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पर आप चाहो तो चारों के नाम मेंशन कर सकते हैं, Q one, Q two, Q three, Q four. तो सबका हमें सम करना है, जो माइनस का है उसे माइनस रखना है, जो प्लस का है उसे प्लस रखना है, ठीक है। तो minus ten coulomb plus six coulomb Minus four coulomb plus five coulomb. जब आप इसका टोटल सम करते हैं तो माइनस टेन प्लस सिक्स ये हो जाएगा minus four, minus four minus four हो जाएगा minus eight, minus eight plus five हो जाएगा minus three. Means the object पर जो नेट चार्ज कितना हो जाएगा, माइनस थ्री कूलाम हो जाएगा। ठीक है, हम बात करने वाले हैं quantization पर। सेकंड प्रॉपर्टी है quantization of charge. अब quantization क्या बोलता है, किसी भी ऑब्जेक्ट पर जो नेट चार्ज होगा वो क्या होगा, वो डिपेंड करेगा टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के ट्रांसफर पर, और इलेक्ट्रॉन ब्रेकेबल नहीं है, यानी इलेक्ट्रॉन को ब्रेक नहीं किया जा सकता। Because N क्या हो गया, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, मीन्स किसी भी ऑब्जेक्ट पे जो चार्ज की वैल्यू होगी वो डिपेंड करेगी कितने इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफर हुआ है। तो एन यहाँ पर क्या, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। अब और साथ के साथ ही ई, यहाँ पर जो स्मॉल ई लिख रखा है, it is the magnitude of, क्या है ये, magnitude of charge of charge of one electron. Means हमने ऐसा कहा कि एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना होता है, minus one point six into ten raise to power minus nineteen coulomb. Magnitude निकाल लिया, मीन्स उसको हमें क्या करना है, उसका मॉड्यूलस करना है। मीन्स हमें पॉजिटिव वैल्यू क्या हो मिलेगी इसकी, यानी स्मॉल ई की वैल्यू जो होती है वो लिखते हैं हम plus one point six into ten raise to power minus nineteen coulomb. Okay, plus और माइनस का सिंबल भी लगा सकते हैं। ठीक है, Q is equal to plus minus N E. यहाँ पे प्लस सिंबल जो है वो इंडिकेट करेगा इफ ऑब्जेक्ट डोनेट इलेक्ट्रॉन्स, यदि उसने इलेक्ट्रॉन्स को क्या कर दिया, डोनेट कर दिया। और माइनस सिंबल कब लगेगा, जब इफ ऑब्जेक्ट गेन इलेक्ट्रॉन्स, यानी प्लस सिंबल तब लगेगा जब वो इलेक्ट्रॉन्स को क्या कर लेगा, डोनेट कर देगा। इसका बेसिक फंडा हम समझे तो इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट कर रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि उसके पास नंबर ऑफ प्रोटॉन्स क्या हो जाएंगे, ज़्यादा हो जाएंगे, that's why वो क्या हो जाएगा, पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा। और किसी ऑब्जेक्ट पर अगर वो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन्स को गेन कर लेता है, इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर लेता है, तब उसके पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या हो जाएंगे, ज़्यादा हो जाएंगे in comparative to protons. Okay, तो इसलिए ये quantization की property Q is equal to plus minus N E. ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं हम थर्ड प्रॉपर्टी की, वो है conservation of charge. Conservation of charge, erase कर देता हूं इसको। Charge is neither created and nor destroyed. This property of charge is called as conservation of charge.
Conservation of charge, जैसा कि आपने एनर्जी के लिए कंजर्वेशन पढ़ा है कि energy neither be created and nor be destroyed, it is transferred in one form to another, यानी ऊर्जा को केवल एक रूप से दूसरे रूप में स्थानांतरित किया जा सकता है, ठीक है। परंतु चार्ज के लिए क्या होता है कि चार्ज को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है, इसे केवल एक पदार्थ से दूसरे पदार्थ में स्थानांतरित किया जा सकता है। और किसके रूप में स्थानांतरित किया जाता है? इसे केवल इलेक्ट्रॉनों की संख्या के रूप में स्थानांतरित किया जाता है, यानी एक पदार्थ से दूसरे पदार्थ में कौन ट्रांसफर होंगे? इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर होंगे, ठीक है। फोर्थ प्रॉपर्टी है the value of charge, value of charge is unaffected by, unaffected by motion. Means अगर चार्ज रुका हुआ होगा तब भी उसका चार्ज, और अगर चार्ज गति करता है तब भी दोनों स्थितियों के अंदर जो आवेश का मान है वो कैसा होने वाला है, एक दूसरे के समान होने वाला है, ठीक है। तो ये कंडीशन हुई यहाँ पर, ये फोर्थ, फोर्थ प्रॉपर्टी होगी दोस्तों। ऐसे पांचवी प्रॉपर्टी क्या है? Attraction and repulsion property. Means attraction and repulsion property क्या है? देखो मैं इसको इरेज करके लिख देता हूँ फिफ्थ प्रॉपर्टी की, ठीक है। तो ये फोर्थ को मैं इसकी राइटिंग को इरेज कर देता हूँ। ओके, फिफ्थ पॉइंट मैं यहाँ पे लिख देता हूँ property of attraction and repulsion. देखिए यहाँ पे क्या होता है, सिमिलर चार्ज, कैसे charge? Similar charge repel each other and dissimilar charge attract each other. Similar charge, अब ज्यादा थ्योरी नहीं लिखते यहाँ पे। सिमिलर चार्ज कैसे, एक पॉजिटिव चार्ज है और दूसरा भी कैसा चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है, दोनों चार्ज क्या करेंगे, एक दूसरे को रिपेल करेंगे, ठीक है। और अगर इसी जगह नेगेटिव और नेगेटिव चार्ज होता तो दोनों चार्ज एक दूसरे को क्या करते, रिपेल करते, दोनों एक दूसरे को एक दूसरे से दूर भेजते, ठीक है। यानी प्रतिकर्षित तो प्रतिकर्षण का गुण होता है इसमें। अगर डिसिमिलर चार्ज, ये तो हो गया सिमिलर चार्जेस, अब बात करते हैं डिसिमिलर चार्ज की, तो एक पॉजिटिव है और दूसरा कौन सा है, नेगेटिव है, तो दोनों चार्जेस क्या करेंगे, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। This property is called as attraction and repulsion of charges. तो टोटली इनकी फाइव प्रॉपर्टीज होती है। फर्स्ट प्रॉपर्टी कौन सी होगी, एडिटिव इन नेचर, मींस किसी भी ऑब्जेक्ट पर जो नेट चार्ज होगा वो उस पर उस ऑब्जेक्ट पर डिस्ट्रीब्यूटेड डिफरेंट चार्जेस का कैसा सम होगा, उसे हम कह सकते हैं एल्जेब्रिक सम होगा, या उसे हम बोल सकते हैं स्केलर सम होगा। सेकंड प्रॉपर्टी हमने पढ़ी थी quantization of Charge, ठीक है। quantization of charge क्या बोलता है कि किसी भी ऑब्जेक्ट पे जो चार्ज की वैल्यू है वो इलेक्ट्रॉन्स के ट्रांसफर पर डिपेंड करती है और इलेक्ट्रॉन्स का जो नंबर है वो हमेशा इंटीग्रल फॉर्म में होता है। अब Conservation of charges क्या है, the charge Is neither be created and nor be destroyed, it only transfer from one object to another object. Fourth क्या हो गया, value of charge is unaffected by motion, means charge अगर रुका हुआ होगा या वो किसी मोशन में होगा यानी कुछ ना कुछ वेलोसिटी होगी, दोनों ही कंडीशन के चार्ज की वैल्यू क्या होगी, अनइफेक्टेड रहेगी मोशन से। और यहाँ पे एक चीज़ और बता देता हूँ दोस्तों कि जब कोई मास मोशन करता है तो उसका मास इफेक्ट होता है due to the motion. Okay, fifth property है property of attraction and repulsion, means similar charges will repel each other and dissimilar charges will attract each other. I hope friends कि आपको ये टॉपिक बहुत अच्छे समझ में आया होगा, और अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, और कोई भी आपको टॉपिक जो अच्छे से समझना है उससे रिलेटेड हम वीडियो बना देंगे। That's why you have to comment in comment box. Thank you so much.